सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके CRACK EXAM चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 26 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है कि हाल ही में ड्रोन के जरिए टिड्डी नियंत्रण करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा भारत। तो अभी मेक इन इंडिया के तहत टिड्डियों के हमलों से फसलों को बचाने के लिए व्हीकल माउंटेड यूएलवी स्प्रेयर तैयार किया गया है। यहाँ पे यूएलवी का मतलब होता है अल्ट्रा लो वॉल्यूम, और अभी इसकी टेस्टिंग राजस्थान के बीकानेर, अजमेर वाले इलाकों में की गई थी, जो कि पूरी तरह से सफल रही है। और इस तरीके से भारत ड्रोन के जरिए लोकस्ट अटैक, लोकस्ट मतलब होता है टिड्डी, तो टिड्डियों के हमलों को कंट्रोल करने वाला पहला देश बन गया है भारत। अच्छा, ड्रोन से भी आपको कुछ याद आया होगा, कुछ दिन पहले ही हमने पढ़ा था। अभी एच डी एफ सी एर्गो ने देश का पहला ड्रोन कवर शुरू किया था। मतलब आपके पास ड्रोन है और आपके ड्रोन से अगर किसी की संपत्ति को नुकसान पहुंचता है या किसी को चोट लग जाती है तो उस केस में थर्ड पार्टी कवर की सुविधा दी जा रही है H D F C Ergo के द्वारा। तो वो पॉइंट भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में जारी वार्षिक टीबी रिपोर्ट 2020 में 2019 में टीबी रोगी कितने प्रतिशत बढ़े हैं? तो सही उत्तर होगा 14%। तो अभी हमारे जो स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्री हैं हर्षवर्धन जी, उन्होंने एनुअल टीबी रिपोर्ट 2020 जारी की है, जिसमें बताया है कि 2019 में टीबी के रोगी लगभग कितने थे? 24.04 लाख इतने रोगी थे, जो 2018 के मुकाबले 14% बढ़े हैं, यानी कि इंक्रीज हुए हैं। अच्छा, आपको बता दूं कि वर्ल्ड लेवल पे टीबी को खत्म करने का लक्ष्य कब का रखा है? 2030 का। लेकिन भारत में ये टारगेट 2025 का रखा है कि हम 2025 तक भारत में टीबी को पूरी तरह से खत्म कर देंगे। अच्छा, आपको ये भी बता दूं कि इस रिपोर्ट में जो डेटा है वो तो 2019 का है, पर ये रिपोर्ट 2020 के नाम से जारी की गई है। आप क्वेश्चन में देख सकते हो, वार्षिक टीबी रिपोर्ट 2020। अच्छा, इस रिपोर्ट में और क्या दिया हुआ है? इस रिपोर्ट में टीबी को रोकने में किस राज्य ने अच्छा काम किया है, इसके बेसिस पे एक रैंक भी बनाई हुई है। और ये रैंक दो कैटेगरी में, 50 लाख से ज्यादा पॉपुलेशन वाले राज्यों की, 50 लाख से कम पॉपुलेशन वाले राज्यों की। तो अगर हम पहले बात करते हैं 50 लाख से कम पॉपुलेशन वाले राज्यों की, तो उसमें टॉप पे रहा है त्रिपुरा, और 50 लाख से ज्यादा पॉपुलेशन वाले राज्यों की बात करेंगे तो उसमें टॉप पे रहा है गुजरात, और यूनियन टेरिटरीज केंद्र शासित प्रदेशों की बात करेंगे तो उसमें टॉप पे रहा है दादर व नगर हवेली। टॉप पे रहने का मतलब क्या हो गया, इन्होंने टीबी को रोकने में अच्छा काम किया है। अच्छा, टीबी टीबी कर करके मुझे एक प्रश्न याद आ गया, वर्ल्ड टीबी डे कब मनाते हैं? ये प्रश्न मुझे आप लोग बताओगे कमेंट बॉक्स में। चलो मैं बता रहा हूँ, इसको ध्यान से सुनो। वर्ल्ड टीबी डे हम मनाते हैं 24 मार्च को। अब मैं आपसे दूसरा प्रश्न पूछूंगा, थोड़ा सा मुश्किल, इसका आपको थीम बताना है। थीम क्या रहा इसका, और ज्यादा मुश्किल नहीं है थीम बताना। अगर आपको पिछले साल का 2019 का थीम भी याद है ना तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि थीम वही है। अच्छा, जो हमारा टीबी कैंपेन है तो उसका स्लोगन क्या है? तो उसका स्लोगन है टीबी हारेगा देश जीतेगा। बढ़ते हैं आगे।
फिर है, हाल ही में किस राज्य में वाईएसआर कापू नेस्तम स्कीम शुरू की गई है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में। अच्छा, इस तरह के जो प्रश्न होते हैं ना, जैसे कि अभी हमने पढ़ा वाईएसआर और मैंने आपको बताया भी है, कोई भी योजना हो गई अगर वो वाईएसआर से शुरू हो रही है तो पक्का वो कहाँ की होगी, आंध्र प्रदेश की होगी। और इसी तरह से एक और चीट कोड मैंने आपको बताया था, मो। अगर कोई भी कार्यक्रम मो से शुरू हो रहा है, जैसे कि मो बस सेवा, मो साइकिल सेवा, या कोई भी योजना मो से शुरू हो रही है तो आप समझ लो वो कहाँ की होगी, उड़ीसा की होगी। अब इसका आंसर तो आंध्र प्रदेश आपने दे दिया, लेकिन ये योजना में है क्या? तो इस योजना में जो गरीब और योग्य कापू, तेलग, बलीजा और ओंटरी ये समुदाय हैं, तो इन समुदाय की गरीब और योग्य महिलाओं को जिनकी उम्र 45 से 60 ईयर के बीच में है, उनको आर्थिक मदद दी जाएगी। तो इसमें इन समुदाय की महिलाओं को पंद्रह हजार रुपए पर ईयर के हिसाब से पांच साल तक टोटल कितने रुपए हो गए, पिचहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे। अच्छा, ये तो हो गई वाईएसआर कापू नेस्तम योजना। नेस्तम से आपको कुछ याद आया होगा, आंध्र प्रदेश में ही एक नेस्तम नेस्ता योजना भी शुरू हुई थी। कुछ और योजनाएं मैं आपको बताता हूं जो कि अभी कुछ समय पहले आंध्र प्रदेश में शुरू हुई थी, जैसे कि जगन्ना चेदुडु योजना, ये आपने पढ़ा होगा अभी कुछ दिन पहले ही। उसके अलावा जगन्ना वस्ती दिवेना योजना और इसी से मिलती जुलती है जगन्ना विद्या दिवेना योजना। उसके अलावा आंध्र प्रदेश में ही मोबाइल हैंड वॉश सुविधा भी शुरू हुई थी। एक नवरत्नालु पेदलंदरिकी इलू योजना भी शुरू हुई थी। यहीं पे ही अम्मा वोडी योजना भी शुरू हुई थी और एक रायतू भरोसा योजना भी यहीं की है। एक रायतू बंधु योजना आप सुनोगे वो आपके तेलंगाना की है। अभी आंध्र प्रदेश में ही कोविड फार्मा एप्लीकेशन भी लॉन्च हुई थी और किसानों के लिए सी मैप एप्लीकेशन भी लॉन्च हुआ था। उसके अलावा आंध्र प्रदेश ने भारत का पहला ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था और भारत की पहली फ्रूट ट्रेन ये आपके आंध्र प्रदेश से ही रवाना हुई थी। इसके अलावा भारत का पहला एक्वा मेगा फूड पार्क भी आपका आंध्र प्रदेश में ही है और चुनावी भ्रष्टाचार को रोकने के लिए आंध्र प्रदेश ने निगाह एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। इसके अलावा अभी कृषि मंत्रालय ने जो रिपोर्ट जारी की थी 2018-19 की, उसमें बताया था फलों के उत्पादन में टॉप पे रहा है आंध्र प्रदेश, जबकि सब्जियों के उत्पादन में पश्चिम बंगाल टॉप पे था। देश का पहला दिशा पुलिस स्टेशन भी आपका आंध्र प्रदेश में ही बना है। और सबसे इंपॉर्टेंट, भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा है आपका? ये आंध्र प्रदेश है। ये एग्जाम में आ चुका है तो याद रखना है। बाकी आप मैप में भी देख लो एक बार, ये रहा मैप में आंध्र प्रदेश। कैपिटल इसकी देखो अभी तो हैदराबाद है, लेकिन प्रस्तावित कैपिटल इसकी अमरावती है और अमरावती में ही देश का 25वां हाईकोर्ट भी बना है, जिसके वर्तमान में चीफ जस्टिस कौन है? जे के माहेश्वरी है। मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी हो गए और गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंद्रन। आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु है काला हिरण, पक्षी है रोज रिंग पैराकीट जो कि एक तरह का तोता है, फ्लावर है जैस्मिन, ट्री है नीम और फल है यहाँ का आम। बढ़ते हैं आगे।
अच्छा, याद आया, अभी जनवरी से लेके आज तक जितने भी प्रोडक्ट्स को GI Tag मिला है उनका मैंने ऑडियो बना दिया है और वो सुबह 9 बजे तक अपलोड भी हो जाएगा। अगर आप 9 बजे के पहले इसको देख रहे हो वीडियो को तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, अगर आपने मुझे KHABRI एप्लीकेशन पे फॉलो कर रखा होगा तो। और अगर आपने मुझे KHABRI एप्लीकेशन पे फॉलो नहीं कर रखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको ऑडियो का लिंक मिल जाएगा, उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे प्ले स्टोर पे पहुंच जाएंगे। वहां से आप KHABRI एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना और वहां पे सर्च करना अपने चैनल का नाम CRACK EXAM. वहाँ पे अपने सारे इंपॉर्टेंट जो भी ऑडियोज हैं वो आपको मिल जाएंगे, वहाँ जाकर के आप उनको सुन सकते हो और आपका रिवीजन कर सकते हो। बाकी अगर आप में से कोई स्टूडेंट कहना चाह रहा हो कि ऑडियो नहीं वीडियो बना दो, तो इसका जवाब मैं आपको पहले भी दे चुका हूँ। देखिए, वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, इसीलिए मैं ऑडियो बना देता हूँ। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं उनका मैं ऑडियो बना देता हूँ, लेकिन मैं आपकी बात भी मानूंगा, आपकी हर बात मानना मेरा फर्ज है। मैं इसका वीडियो भी बनाऊंगा, लेकिन जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता जाएगा वैसे वैसे मैं इसका वीडियो बनाता जाऊंगा। लेकिन वीडियो आने में टाइम लगता है, इसलिए पहले आप ऑडियो सुन के रख लो। लेकिन वीडियो बनाने में टाइम लगता है, इसलिए पहले आप ऑडियो सुन करके रख लो, और जब भी उसका वीडियो आएगा तो आप वीडियो देख लेना। उससे फायदा ये हो जाएगा कि जब आप वीडियो देखोगे तो सारी चीजें आपको ऐसा लगेगा कि ये तो आपको आती है, एक कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा आप लोगों का। और वीडियो देखने के बाद भी हम नहीं रुकेंगे, इनका मैं आपसे क्विज भी लगवाऊंगा, अपनी CRACK EXAM एप्लीकेशन पे क्विज भी डाल दूंगा। तो आप ऑडियो भी सुन लो, वीडियो भी देख लो, क्विज भी लगा लो, मतलब एक ही टॉपिक को 3 बार मेरी तरफ से मैं टच करवा दूंगा, तो इतने में ही वो आपको याद हो जाएगा। बाकी एक आध बार आप खुद से भी रिवाइज कर लोगे तो बस मजा ही आ जाएगा। फिर एक किसे महाराष्ट्र सरकार के द्वारा Vithabai life time achievement award से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो आंसर होगा गुलाब बाई संगमनेरकर को। तो अभी महाराष्ट्र सरकार ने, लोक कलाकार हैं ये गुलाब बाई संगमनेरकर, इन्हीं को Vithabai Narayan Gaonkar life time achievement award से सम्मानित करने की घोषणा की है और इन्हें ये सम्मान 2018-19 वर्ष के लिए दिया जाएगा। इसके अलावा एक और नाम है, ये जो आप नाम देख रहे हो ये थिएटर कलाकार है मधुवंती दांडेकर, इनको अन्ना साहेब किर्लोस्कर पुरस्कार से सम्मानित करेगी महाराष्ट्र की सरकार। तो ये दो नाम आपको ध्यान रखने हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य को ई पंचायत पुरस्कार 2020 के तहत प्रथम पुरस्कार मिला है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। तो अभी केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय ने हिमाचल प्रदेश के पंचायती राज विभाग को ई पंचायत 2020 के प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो अभी हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जय राम ठाकुर ने यह कहा है कि राज्य के सभी 3226 पंचायतों को इंटरनेट से जोड़ा जा चुका है ताकि जनता विभिन्न सेवाओं का ऑनलाइन लाभ उठा सके, जैसे कि, जैसे कि परिवार रजिस्टर, जन्म पंजीकरण, मृत्यु या विवाह पंजीकरण, ये कुछ भी आपको करना हो तो ये सब काम आप ऑनलाइन कर सकते हो। तो लोग घर बैठे-बैठे ऑनलाइन इन सुविधाओं का लाभ उठा रहे हैं।
अच्छा, हिमाचल प्रदेश की बात करेंगे तो अभी हिमाचल प्रदेश किन किन कारण से न्यूज में था। एक तो अभी हिमाचल प्रदेश ने निगाह प्रोग्राम शुरू किया था, जिसमें बाहर से आने वाले लोगों के परिजनों को शिक्षित करने के लिए इसको शुरू किया गया था। एक निगाह एप्लीकेशन भी हमने पीछे पढ़ा था जो कि आंध्र प्रदेश में शुरू हुई थी इलेक्शन में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए। तो निगाह प्रोग्राम तो हिमाचल प्रदेश का है और निगाह एप्लीकेशन आंध्र प्रदेश की है, ये अंतर ध्यान रखना। इसके अलावा अभी हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना भी शुरू हुई थी और ई संजीवनी ओपीडी सेवा भी यहीं पे शुरू हुई थी, जिसमें घर बैठे बैठे ऑनलाइन डॉक्टर से आप परामर्श ले सकते थे, हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं थी। इसको लॉकडाउन के समय शुरू करा था। और हिमाचल प्रदेश की पुलिस ने ई नाइट बीट चेकिंग सिस्टम भी शुरू किया था। और हिमाचल प्रदेश में ही इसी साल हमने देखा था एक फगली फेस्टिवल मनाया था, लोसर फेस्टिवल भी यहीं पे मनाया जाता है। एक पंचवटी योजना भी शुरू की थी हिमाचल प्रदेश सरकार ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए। उसके अलावा याद रखना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत 100% एलपीजी कवरेज करने वाला भारत का पहला राज्य बना था आपका हिमाचल प्रदेश ही। अब एक बार मैप में भी देख लीजिए, ये रहा मैप में हिमाचल प्रदेश। देखो इसकी दो कैपिटल है, समर कैपिटल इसकी शिमला है, विंटर कैपिटल इसकी धर्मशाला है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं और गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। और यहाँ के हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम क्या है? लिंगप्पा नारायण स्वामी। कुछ नेशनल पार्क भी आप यहाँ के याद रखो, जैसे कि great Himalayan national park, Pin valley national park, Indar Kila national park, Kheerganga national park और सिंबल बारा नेशनल पार्क, ये सब यहीं के हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में जारी दुनिया के सबसे तेज टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में कौन सा देश टॉप पर है? देश टॉप पर रहने से मतलब हो गया किस देश का सुपर कंप्यूटर इस लिस्ट में टॉप पर रहा है, तो आंसर होगा जापान। तो अभी हाल ही में जापान का एक सुपर कंप्यूटर है जिसका नाम है फुगाकू। फुगाकू इसको टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में पहला स्थान मिला है और 2011 के बाद जापान के किसी कंप्यूटर को सुपर कंप्यूटर का दर्जा मिला है। और ये जो लिस्ट है द गार्जियन ने जारी की है। जो ये सुपर कंप्यूटर है जापान का, इसकी जो स्पीड है वो जो नॉर्मल कंप्यूटर होता है जो हम आप लोग यूज करते हैं उससे 1000 गुना ज्यादा है। अब बात जापान की है तो ये रहा मैप में जापान, कैपिटल इसकी टोक्यो है। टोक्यो से सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको याद होगा, इस साल जो टोक्यो ओलंपिक होने वाले थे ये एक तरह का समर ओलंपिक था, लेकिन ये अब अगले साल होगा, कोविड नाइन्टीन के कारण इसे कैंसिल करना पड़ा था। इससे भी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके शुभंकर क्या डिसाइड हुए थे, मिराई तोवा और सोमाइती। ये प्रश्न एग्जाम में आ चुके हैं तो याद रखना। इसकी करेंसी येन है, प्रधानमंत्री हैं शिंजो अबे। इसके अलावा एक प्रश्न मैं आपको हमेशा बताता हूं जापान से, क्योंकि एग्जाम में पूछा जा चुका है, सूर्योदय का देश किसको कहते हैं? लैंड ऑफ राइजिंग सन, तो जापान को ही कहते हैं। और जापान की संसद को क्या कहते हैं? तो डाइट कहते हैं। और जापान के नए राजा बने थे अभी, क्या नाम है उनका? नारुहितो उनका नाम है। और नए राजा बनने से नए युग की जो शुरुआत हुई थी, कौन सा युग? रीवा युग। इसके अलावा आपको याद होगा इसी साल के स्टार्टिंग में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था, उसमें टॉप पे रहा था जापान और उसमें भारत की रैंक भी आपको याद होनी चाहिए 84 नंबर पे था भारत। और इसी साल के स्टार्टिंग में भारत और जापान के तट रक्षकों के बीच में एक अभ्यास, एक एक्सरसाइज भी हुआ था जिसका नाम है सहयोग काजिन।
ये चेन्नई में हुआ था। और अभी रिसेंटली की न्यूज आपको बताऊं तो मणिपुर के एक डॉक्टर हैं जिनका नाम है थंग जाम दबाली सिंह, इनको जापान के ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा अभी जापान ने स्पेस ऑपरेशन स्क्वाड्रन भी लॉन्च किया था। अच्छा, जापान की एक टेनिस प्लेयर का नाम याद रखना, नाओमी ओसाका। क्यों याद रखना? क्योंकि दुनिया की सबसे अधिक कमाई करने वाली खिलाड़ी बन गई है ये नाओमी ओसाका महिलाओं में। और पुरुषों में अगर बात करेंगे तो सबसे आ, अमीर यानी कि हाईएस्ट पेड एथलीट बने थे कौन? Roger Federer. बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया है। आपको बताना है ये जो कुशीनगर एयरपोर्ट है ये किस राज्य में है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश के कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा देने की घोषणा कर दी है। तो एक तो ये प्रश्न आपको याद रखना है। अच्छा, उत्तर प्रदेश की बात है तो उत्तर प्रदेश से एक और प्रश्न मैं आपको यहीं पे बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। अभी उत्तर प्रदेश ने हाथियों की जनगणना को फिर से शुरू किया है और उसमें पाया कि वहां पे हाथियों की संख्या 352 तक बढ़ गई है। अच्छा, उत्तर प्रदेश की बात है तो अभी आपको याद होगा पूल टेस्टिंग करने वाला पहला राज्य आपका उत्तर प्रदेश ही बना था। उसके अलावा जियो टेक कम्युनिटी किचन को शुरू करने वाला पहला राज्य भी आपका उत्तर प्रदेश बना था, गूगल के साथ मिलकर के शुरू किया था इसको। और वर्चुअल कोर्ट के जरिए सुनवाई करने वाला पहला राज्य भी आपका उत्तर प्रदेश बना था। और कोविड 19 मरीजों के लिए एक लाख बिस्तर तैयार करने वाला पहला राज्य भी आपका उत्तर प्रदेश ही बना था। इसके अलावा राज्य के सभी अस्पतालों में वेंटिलेटर बेड की सुविधा देने वाला पहला राज्य भी आपका उत्तर प्रदेश ही बना था। और अभी कल हम लोगों ने देखा था कि कोविड 19 मरीजों को रेल डिब्बों में बने इन आइसोलेशन वार्ड में रखने वाला पहला राज्य भी बन गया है उत्तर प्रदेश। अच्छा, और उत्तर प्रदेश किन मामलों में नंबर वन रहा? हाँ, अभी हमने पढ़ा था कि मनरेगा के तहत श्रमिकों को सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला राज्य बन गया है उत्तर प्रदेश। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने। इसके अलावा अभी श्रमिक कल्याण आयोग का गठन भी किया था यहीं पे, और प्रवासी आयोग का भी गठन किया गया था। और बाल श्रमिकों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना भी शुरू की थी उत्तर प्रदेश सरकार ने। उसके अलावा आपको याद होगा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर टेराकोटा को भी GI Tag मिल चुका है। उसके अलावा उत्तर प्रदेश में आयुष कवच कोविड एप्लीकेशन लॉन्च हुई थी, प्रवासी राहत मित्र एप्लीकेशन भी यहीं पे लॉन्च हुई थी, जन सुनवाई पोर्टल लॉन्च हुआ था और श्रमिकों को रोजगार देने के लिए यूपी स्टार्टअप फंड भी शुरू किया था उत्तर प्रदेश सरकार ने सिडबी के साथ मिलकर के। और उत्तर प्रदेश की 800 किलोमीटर सड़कों को हर्बल सड़कों में बदला जाएगा, मतलब इन सड़कों के दोनों ओर पेड़ पौधे लगाए जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे हम कुशीनगर एयरपोर्ट की बात कर रहे हैं ना, तो कुशीनगर से एक और पॉइंट बताता हूँ। देश की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी आपके कुशीनगर में ही बनेगी, तो ये पॉइंट भी ध्यान रखना। बाकी आप मैप में भी देखिए उत्तर प्रदेश को, ये रहा मैप में उत्तर प्रदेश। कैपिटल इसकी लखनऊ है। लखनऊ किस नदी के किनारे है? तो गोमती नदी के किनारे है। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। हमारे जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं उनका निर्वाचन क्षेत्र भी है लखनऊ, तो ये भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में किस बैंक ने वीडियो केवाईसी सेवा शुरू की है? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक ने। तो अभी आईसीआईसीआई बैंक ने भी अपने ग्राहकों के लिए वीडियो केवाईसी सर्विस शुरू कर दी है। केवाईसी मतलब होता है नो योर कस्टमर, अपने ग्राहक को पहचानो। एक्चुअल में बैंक में जब आपको अकाउंट खुलवाना होता है तो पहले आपको केवाईसी करवाना आवश्यक होता है। तो अभी तक कस्टमर को केवाईसी करवाने के लिए बैंक में जाना पड़ता था, पर अब आप घर पे बैठे बैठे वीडियो कॉलिंग के थ्रू कुछ ही मिनटों में केवाईसी करवा सकते हो। और इस तरह से क्या फायदा होगा, सोशल डिस्टेंसिंग भी बनी रहेगी और बैंक में भीड़ भाड़ भी नहीं होगी। अब ध्यान से सुनना जो जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आपको सैलरी अकाउंट खुलवाना हो या फिर पर्सनल लोन लेने वाले लोगों के लिए वीडियो केवाईसी सुविधा देने वाला पहला बैंक बना है ये आईसीआईसीआई बैंक। अब डेली अगर आप लोग हमारा Current Affairs का लेक्चर देखते होंगे तो आपके माइंड में एक प्रश्न आ रहा होगा। मैंने आपको कई बार बताया है कि वीडियो केवाईसी शुरू करने वाला पहला बैंक बना था आपका कोटक महिंद्रा बैंक। अब यहाँ पे मैं आपको कह रहा हूँ कि आईसीआईसीआई बैंक पहला बना है, तो यही बात मैं आपको समझा रहा हूँ। सैलरी अकाउंट के लिए या पर्सनल लोन के लिए वीडियो केवाईसी शुरू करने वाला पहला बैंक बना आईसीआईसीआई बैंक। लेकिन अगर हम बात करेंगे सेविंग अकाउंट की, तो सेविंग अकाउंट खोलने वाले ग्राहकों के लिए वीडियो केवाईसी शुरू करने वाला पहला बैंक बना आपका कोटक महिंद्रा बैंक। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। मेरे ख्याल से बात आपको समझ में आ गई। बाकी कर्नाटक बैंक की बात करेंगे, कल ही पढ़ा था, माइक्रो एंटरप्राइजेज छोटे उद्योगों के लिए केबीएल माइक्रो मित्र सुविधा शुरू की थी इसने। बीओबी बैंक ऑफ बड़ौदा अपनी लोन प्रक्रिया, लोन प्रोसेसिंग को पूरी तरह से डिजिटल करने वाला पहला बैंक बना ये। इंडसइंड बैंक मोबाइल पर करंट अकाउंट खोलने की सुविधा देने वाला पहला बैंक बना था ये। अच्छा, आईसीआईसीआई बैंक की बात करेंगे तो इसमें आईसीआईसीआई का मतलब क्या हो गया? Industrial Credit and Investment Corporation of India. Mumbai में हेडक्वार्टर है, एमडी सीईओ इसके संदीप बख्शी हैं। टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। अभी आपको याद होगा आईसीआईसीआई बैंक ने वॉइस बैंकिंग भी शुरू की थी। उसके अलावा इंस्टा फ्लेक्सी कैश नाम से ओवरड्राफ्ट सुविधा भी शुरू की थी आईसीआईसीआई बैंक ने। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने खून की मांग, खून की मांग का मतलब हो गया ब्लड को ऑर्डर करने के लिए खून की मांग। तो क्या है प्रश्न, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने ब्लड को ऑर्डर करने के लिए किस नाम से एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा ई ब्लड सर्विसेज। तो अभी हमारे जो केंद्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्री हैं हर्षवर्धन जी, उन्होंने ई ब्लड सर्विस नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो इस एप्लीकेशन के जरिए कोई भी चार यूनिट तक ब्लड की मांग कर सकता है, जिन्हें ब्लड की बहुत ज्यादा जरूरत है। अच्छा, इस एप्लीकेशन, कौन सी एप्लीकेशन? ई ब्लड सर्विसेज को, इस एप्लीकेशन को किसने बनाया है? तो Centre for Development of Advance Computing की ई रक्त कोष टीम ने इसको बनाया है और इसे इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी ने बनवाया है। अच्छा, इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के अध्यक्ष भी आपके यही हैं, हर्षवर्धन। अच्छा, अभी आपको याद होगा, एक पुराना ही प्रश्न पूछता हूं, दो पांच दिन पुराना है, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब मनाया था हम लोगों ने? तो ये हमने मनाया था चौदह जून को। और इसकी थीम क्या रही थी? इसकी थीम रही थी सेफ ब्लड सेव लाइफ, सुरक्षित रक्त बचाए जीवन। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में किस शहर में आत्मनिर्भर पेट्रोल पंप शुरू हुआ है? तो आंसर होगा पुणे में। तो अभी पुणे के एक पेट्रोल पंप ने अपने ग्राहकों को, अपने कस्टमर्स और कर्मचारियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए आत्मनिर्भर अभियान शुरू किया है। अब इसमें क्या होगा भैया? तो इसमें जो कस्टमर होंगे, जो पेट्रोल या डीजल भरवाने आ रहे हैं पेट्रोल पंप पे, तो उनको खुद से अपने हाथों से पेट्रोल या डीजल भरना होगा और तेल भरने से पहले अपने हाथों को सैनिटाइज भी करना होगा। तो इस तरीके से पुणे का ये पेट्रोल पंप आत्मनिर्भर मुहिम में शामिल हो गया है। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में किस भारतीय को पैंतालीसवें TIFF 2020 का ब्रांड Ambassador बनाया गया है? तो यहाँ पे सही उत्तर होगा उपर्युक्त दोनों, यानी कि अनुराग कश्यप जो कि फिल्म मेकर हैं और एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा को। TIFF मतलब हो गया टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल। ये इसी साल सितंबर में होगा और इसके लिए अभी ब्रांड Ambassador की जो लिस्ट जारी की गई है उसमें दो भारतीय हैं, तो इन दोनों के नाम आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस देश के कराटे संघ की मान्यता को समाप्त कर दिया गया है? तो आंसर होगा भारत। तो अभी विश्व कराटे संघ ने कराटे एसोसिएशन ऑफ इंडिया की मान्यता को समाप्त कर दिया है। ऐसा क्यों किया? तो एक्चुअल में 2019 में जो चुनाव हुए थे उस समय कराटे फेडरेशन ऑफ इंडिया ने वर्ल्ड कराटे फेडरेशन के नियमों का उल्लंघन किया था, उसी कारण से ये फैसला सुनाया गया। वर्ल्ड कराटे फेडरेशन की बात करेंगे, 1970 में स्थापित हुआ था। हेडक्वार्टर इसका मैड्रिड में है और इसके प्रेसिडेंट है एंटोनियो एस्पिनोस जो कि स्पेन से हैं। बढ़ते हैं आगे। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था कि किस राज्य में इंदिरा रसोई योजना शुरू की जाएगी, तो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी राजस्थान में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया, इसे लाइक और शेयर करना भूल गए हैं तो प्लीज इसे एक लाइक जरूर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना।